अब नेक्स्ट पैसेज है सीपीओ का, ठीक है, प्योर वोकैब पर बेस्ड है। अगर अच्छी vocabulary है तो पैसेज बहुत ही अच्छा जाने वाला है, ठीक है। एप्लीकेशन पर तो सबके पास हमारे पास सेट्स है ही। जो बच्चे यूट्यूब पर हैं उनके लिए मैं कंप्लीट पैसेज दिखा देता हूँ हमेशा की तरह से। मेरे अटैम्प्ट करने से पहले खुद अटैम्प्ट ज़रूर करो, क्योंकि तुम्हें पता होना चाहिए जब तुमने DAILY ROUTINE शुरू किया और जब तक तुम अपने लास्ट में रूटीन में पहुँचे डेली पैसेज करते करते, तो तब तुम्हारा कितना इंप्रूवमेंट हुई है, ठीक है। डेली पैसेज रीडिंग हम कर रहे हैं, तो आज का जो सेट है वो सीपीओ का है और सीपीओ के सेट का ये पैसेज है। क्वेश्चन तुम्हारे सामने टू तो ये रहे और थ्री क्वेश्चंस और मैं दिखा देता हूँ तुम्हें फोर्टी फाइव तक। पांच क्वेश्चंस का ये पैसेज है, देखते हैं कौन कितना अच्छा स्कोर करता है, ठीक है। ये रहे तुम्हारे सामने बाकी के ऑप्शंस। अब इन्हें एक बार अटेम्प्ट कर लो और फिर मैं हिंदी बता रहा हूँ, ठीक है। वीडियो पॉज करके यहाँ तक और अटेम्प्ट करो और फिर मैं हिंदी बता रहा हूँ। अब बताना कि तुम्हारे कितने क्वेश्चन सही आए हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो और कोई भी क्वेश्चन हो competitive exam से रिलेटेड ज़रूर पूछा करो, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। देखो ध्यान से सुनना। शॉपर्स, जो शॉपिंग करने आए हुए थे लोग at Marina Centre, Marina Centre में सिंगापुर में, ठीक है, ये कोई मॉल या को, कोई जगह है जहाँ पर लोग शॉपिंग करने के लिए आए थे। उन्होंने कुछ सुना, क्या सुना इसे तो हम आगे देखेंगे, पहले पैसेज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। रिमेंबर, इस पूरे पैसेज को, जो ये पांच क्वेश्चन का पैसेज है, इसको पढ़ने, समझने और टोटल आंसर्स देने में फोर टू फाइव मिनट से ज़्यादा नहीं जानी चाहिए किसी भी हालत में, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पर समझने के लिए हम भले ही दस पंद्रह मिनट बीस मिनट का लेक्चर हम क्रिएट करते हैं क्योंकि वो समझाना होता है, बट तुम्हें कितने टाइम में अटेम्प्ट करना है, four to five minutes maximum, ठीक है, विद आंसर्स, ठीक। अब देखो तो सिंगापुर के आ, सिंगापुर के मरीना सेंटर में जो शॉपर्स आए हुए थे उन्होंने कुछ सुना, हर्ड हियर की सेकंड फॉर्म हो गई, उन्होंने कुछ सुना coming from the field nearby, जो पास के ही किसी खेत से या किसी फील्ड से आ रही थी, कोई आवाज़ सुनी। अब आवाज़ कैसी कैसी हो सकती है, इन चार ऑप्शंस पर फोकस करो। पहला ऑप्शन है क्राइज, जिसका मतलब होता है चिल्लाने की आवाज़। दूसरा होता है सोबिंग, इसका मतलब होता है रोने की आवाज़, रोना, सोबिंग। अगर तुमने कुछ वर्ड सुने हो, थोड़ा सा कंट्री साइड में जो वर्ड बोला जाता है एक सुबकना, मतलब आ, थोड़ा सा नोज रन हो जाती है तब उस तरह से रोना, ये सोबिंग होता है। नैगिंग कौन होता है? नैगिंग हमेशा दूसरे में नुक्स निकालने वाला पर्सन होता है, हमेशा बड़बड़ाने वाला पर्सन होता है, ठीक है। और साउंड का मतलब आवाज़। तो पास से उन्होंने, पास के ही फील्ड से उन्होंने कुछ सुना। अब किस तरह की आवाज़ सुनी ये हमें थोड़ा सा आगे चल करके क्लियर हो जाएगा, अभी इसे फिल नहीं करते।
अ गर्ल स्क्रीम्ड, एक लड़की चिल्लाई बहुत तेज, एक लड़की बहुत तेज चिल्लाई। अब चिल्लाई इसका मतलब तुम्हें समझ में आ गया होगा, हम आगे बढ़ रहे थे लेकिन हमें पिछले का आंसर मिल गया। चिल्लाई इसका मतलब क्या है, हमें क्राइज सुनाई दी, हमें चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई दी। पहला ऑप्शन हमारा क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। The girl screams, a girl screamed loudly, एक लड़की बहुत तेज़ी से चिल्लाई, एंड वेरी, और कुछ अलग तरीके से चिल्लाई। अब ये कौन सा तरीका था, सुनो समझो। शार्प, क्रूअली का मतलब क्या है, निर्दयता से चिल्लाई, ये तो आंसर नहीं होगा, निर्दय से तो निर्दयता से कोई नहीं चिल्लाता है। एक होता है श्रीली, श्रीली का मतलब होता है आ, कर्ण भेदने वाली आवाज़, ऐसे हम कह सकते हैं। इसका मीनिंग लिख लेना, कर्ण भेदने वाली आवाज़, है ना। ऐसी आवाज़ में वो चिल्लाई जो आपके कान को भेद करके चली जाए। कई बार तुमने देखा होगा लड़कियों की, लेडीज़ की चीख, उनकी फ्रीक्वेंसी इतनी हाई होती है कि आपके कानों को निकल जाती है एकदम से, ठीक है। शार्पली का मतलब शार्प और बोल्डली का मतलब साहस से। तो तुम्हें क्या लगता है जब कोई लड़की चिल्ला रही है तो उसकी आवाज़ कौन सी होगी? अगर समझ में नहीं आ रही है तो थोड़ा सा आगे बढ़ जाओ। आगे देखो, the fright in her scream, उसकी आवाज़ में जो डर था, फ्राइट का मतलब डर होता है, फ्राइटेंड एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है डर जाना। उसकी चिल्लाहट में, उसकी आवाज़ में जो डर था, टर्न्ड डैरल्स ब्लड, उसने जो है, उससे जो है इसका जो खून है वो ठंडा पड़ गया, इस तरह का सेंस आ रहा है। मतलब उसका चेहरे का रंग उड़ गया हो या वो भी बहुत ज़्यादा डर गया हो कि क्या हुआ ये एकदम से, इस तरह की सेंस है। ये डैरल कोई भी पर्सन हो सकता है जो शॉपिंग करने आए हैं, उनमें से कोई भी एक पर्सन, ठीक है। तो उसका जो है खून ठंडा पड़ गया, या, या ऐसे कह सकते हैं कि आ, उसका चेहरा पीला पड़ गया या उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया, इस तरह की बातें बोलते हैं, ठीक। या फिर वो बहुत ज़्यादा डर गया, तो उसकी आवाज़ में डर था। तो डर जब होता है तो लड़की की फ्रीक्वेंसी, किसी की भी लेडी की या किसी भी बच्चे की, बच्ची की आवाज़ जो होती है वो कानों को भेदने वाली होती है, इस तरीके से वो आवाज़ होती है। तो इसलिए यहाँ पर हम श्रिली वर्ड लगाएंगे। बात समझ में आ गई। तो हमने 42 में क्या भरा कि अ गर्ल स्क्रीम्ड लाउडली, एक लड़की बहुत तेज़ चिल्लाई और बहुत ही कैसे चिल्लाई, कानों को, कानों से निकलने वाली आवाज़ की तरह से चिल्लाई। उसकी आवाज़ में जो डर था उसकी वजह से इस पर्सन का जो ब्लड है वो ठंडा पड़ गया, मतलब उसे भी डर लगने लगा। तो ये तो एक फ्रेज़ के रूप में भी तुम याद कर सकते हो कि ब्लड जो है कोल्ड पड़ जाना, ठंडा पड़ जाना, इसका मतलब किसी को बहुत ज़्यादा डर लगना, ठीक है। तो फ्रेज़ के रूप में हम याद करेंगे। देखते हैं 43 के ऑप्शन में कोल्ड या ठंडे से रिलेटेड कोई वर्ड है क्या। अब देखो ध्यान से, 43 में हमारे पास वर्ड है ये रहा, ब्लड कोल्ड। इसका ब्लड जो है कोल्ड, ठंडा पड़ गया, ये डर गया बहुत ज़्यादा। क्लोट का मतलब तो तुम जानते हो, ब्लड क्लोट जो होता है उसका मतलब खून के धब्बे पड़ जाना। अब कोई चिल्लाया उसके, उसकी वजह से तुम्हारे ऊपर खून के धब्बे तो पड़ नहीं जाएंगे, ठीक है। तुम्हारा खून पीला पड़ जाएगा ये भी नहीं होगा, तुम्हारा खून लाल पड़ जाएगा वो तो पहले से ही होता है, ऐसा नहीं होगा। तो फ्रेज हमारा क्या है, ब्लड कोल्ड पड़ जाना, इसका मतलब डर जाना बहुत ज़्यादा।
ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। प्योर VOCABULARY पर पैसेज है, जिसकी VOCABULARY जितनी अच्छी उसके आंसर्स उतने ही अच्छे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। चलो, और कोई शॉर्टकट बताता हो तुम्हें, कोई ये चीज़ें बताता हो कि भाई इस तरीके से हो जाएगा cloze test तो उस तरीके से हो जाएगा, भूल जाओ, सारे रूल्स फेल हो जाएंगे जब एग्जाम में जा करके बैठोगे। इसलिए DAILY ROUTINE मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है अगर एग्जाम क्लियर करना चाहते हो तो। डन। अब आगे बढ़ते हैं। फॉर अ सेकेंड, एक पल के लिए। अब एक पल के लिए एक फ्रेज होता है, तुम ये फ्रेज याद कर सकते हो, फॉर अ स्प्लिट सेकेंड, ये फ्रेज तुम्हें याद करना है अपनी लाइफ में, स्पीकिंग में कभी भी यूज़ करो। जैसे एक पल के लिए तो यार मुझे ये लगा कि वो तो आएगा ही नहीं आज, ठीक है। तो एक पल के लिए जब आप फ्रेज अपनी लाइफ में यूज़ करोगे तो क्या यूज़ करोगे, फॉर अ स्प्लिट सेकेंड, है ना। तो इसका मतलब एक पल के लिए, पूरे फ्रेज का मीनिंग याद कर लेना। अब हमारे यहाँ पर फोर ए, फोर ए, अ, इसके बाद ब्लैंक है, सेकंड है, तो यहाँ पर हमें स्प्लिट वर्ड चाहिए, फिक्स वर्ड है ये, आइडियम या कुछ भी कह करके इसे याद कर लो, ठीक है। अच्छा, कुछ बच्चे ऐसा होगा, देखो 44 के ऑप्शन पे हम चलते हैं पहले। कुछ बच्चे ऐसा होगा, अ, मैनी या फ्यू में से किसी की फ्लुएंसी आ सकती है। जैसे कुछ बच्चे बोलते हैं फॉर अ फ्यू सेकंड्स, कुछ पलों के लिए या कुछ सेकंड्स के लिए। अब फ्यू तो हम लगाएं, लेकिन फ्यू के बाद जो नाउन होगा वो प्लूरल होगा। दैट मीन्स ये जो नाउन लेगा ये प्लूरल लेगा, तो यहाँ पर फ्यू के बाद सेकंड्स होना चाहिए। अगर तुम थोड़ा बारीकी से ध्यान दो तो यहाँ पर ये सेकंड्स नहीं है, ये केवल सेकंड है जो मैंने यहाँ पर लिखा है, सेकंड, एक पल के लिए, है ना। एक आया है ना ए, तो ए के साथ सेकंड्स तो आ नहीं सकता, इसीलिए ना फ्यू आ सकता ना मैनी आ सकता। तो ये ग्रामेटिकल स्किल्स हैं हमारी, ठीक है। तो हमने क्या देखा, ना तो मैनी आ सकता ना फ्यू आ सकता, ये दोनों काट दिए हमने। अब बचा क्या, स्प्लिट सेकंड या इंस्टेंट सेकंड, तुरंत सेकंड या एक पल के लिए, है ना। तो हमारा बी ऑप्शन आएगा, इंस्टेंट का मतलब तुरंत होता है। डन। अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट ऑप्शन हमारा बचा है, पैसेज हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। 50 क्वेश्चन आते हैं यार सीपीओ के प्री एग्जाम में, और बहुत ही अच्छा एग्जाम होता है अगर कोई भी थोड़ा सा रेगुलरिटी के साथ पढ़ ले, ठीक है। GRAMMAR का एडवांस बैच दोनों बना रखे हैं, बेसिक बैच भी और एडवांस बैच भी, कोई भी ध्यान से पढ़ेगा थोड़ा सा, एप्लीकेशन पर दोनों बैच अवेलेबल हैं, तुम जानते ही हो, सारे के सारे पढ़ रहे हो, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ोगे ना अगर 2-4 महीने भी, तो आराम से English निकल जाएगी, English का डर नहीं रहेगा। डन? आगे बढ़ते हैं। अ, अ, एक पल के लिए time seemed to be frozen, ऐसा लगा, सीम का मतलब प्रतीत होना, ऐसा लगा जैसे टाइम फ्रोज हो गया हो, फ्रोज का मतलब जम जाना, जैसे टाइम रुक गया हो। As the horror of the situation, क्योंकि जो, अ, स-, अ, सिचुएशन का जो हॉरर था, सिचुएशन का जो डर बना हुआ था, एवरी शॉपर्स ब्रेन, क्योंकि वो हर एक खरीदारी करने वाले के दिमाग में से एकदम से, अ, एक आवाज़ गूंज गई थी कि यार ये क्या हुआ एकदम से। तो ऐसा लगा जैसे टाइम रुक गया हो, सबके सब एकदम से देखते हैं ना कि पीछे से आवाज़ कैसी आई चिल्लाने की एकदम से, तो ऐसा लगा जैसे टाइम रुक गया हो और हर किसी के, हर किसी के ब्रेन में ये जो सिचुएशन का डर है वो हर किसी के ब्रेन में चला गया हो। अब यहाँ पर हमें क्या ऑप्शन चाहिए ढूंढो, ठीक है। 45 में हमें एक ऑप्शन चाहिए, 44 तक हम फिल कर चुके हैं।
तो हर किसी के मन को, मन में से एकदम से बात आ गई हो कि क्या हो गया ये, तो सूद मतलब किसी को आराम पहुंचा देना, उस आवाज़ ने, चिल्लाने की आवाज़ ने सबको आराम तो पहुंचाया नहीं होगा। जिंगल बेल तुमने सुना होगा, जिंगल का करना का मतलब क्या होता है? बेल का मतलब घंटी, जिंगल का मतलब टन टन करना। तो खन खन या टन टन की आवाज़ करना, ये जिंगल का मीनिंग होता है। तो यहाँ पर ये भी नहीं आएगा कि हर किसी के माइंड में टन टन कर जाएगी आवाज़, ये ऐसा नहीं होगा। पेनिट्रेट का मतलब हर किसी के मन को भेद जाना एकदम से कि ये क्या हुआ, ये चल सकता है। और रील तुम जानते ही हो, रील जो होता है आपका आजकल सोशल मीडिया पे चल रहा है रील बनाना, है ना। तो कोई भी चीज़ है उस चीज़ को लपेटना या उस चीज़ को क्रिएट करना, ये वाला रील का मीनिंग होगा, तो ये भी नहीं हो सकता। तो पेनिट्रेट का मीनिंग क्या हो गया? पेनिट्रेट का मीनिंग वैसे भी किसी चीज़ को भेदना होता है। तो ऐसा लगा एक पल के लिए जैसे समय रुक गया हो और हर किसी खरीदारी करने वाले के मन में, मन को वो भेद गया हो, ऐसी आवाज़ थी कि यार ये हुआ क्या है एकदम से। तो एक छोटी सी कहानी थी, इस छोटी सी कहानी को हमने वर्ड्स में लिखा। यही स्पीकिंग, यही राइटिंग, यही कंपटीशन और यही English का हर लेवल। समझ गए? जो भी बच्चा मुझसे कहता है सर cloze test में, पी क्यू आर एस में, कॉम्प्रिहेंशन में दिक्कत आती है, तो वो कुछ मत करो, बस डेली पैसेजेस का नियम बनाओ। Hindi to English, English to Hindi translation करो और एक दो पैसेज डेली करो, आराम से हो जाएगा। बट कुछ मंथ्स तुम्हें रेगुलर रहना पड़ेगा। अगर कोई खुद को तीस मार खान समझता है, ज़ीरो है, देखो जिसका बेस तैयार है वो एडवांस बैच में लगातार अपने आप को कंटिन्यू करना चाहता है तो वो तो देखो जल्दी सेलेक्ट हो सकता है। लेकिन कोई अपने आप को ये समझता है कि मैं तो ज़ीरो पे हूँ बिल्कुल, मुझे टेंस भी नहीं आता और मैं दो महीने में सब कुछ कर जाऊँगा, तो भूल जाओ, चोट खाओगे और वो भी बहुत अच्छे वाली। ठीक है, तो चलो, तो रेगुलर रहो। इसी मैसेज के साथ मैं आज का लेक्चर फिनिश करता हूँ। कल के लेक्चर में फिर देखते हैं नया पैसेज। डन, चलिए।